आज की इस video में आप minimize, maximize और restore करने की तीन तीन Shortcut Key सीखेंगे। तो मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट। video को पहले ही कर दीजिए Like और मैं video को शुरू करता हूं।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने एम एस वर्ड की एक ब्लैंक फाइल ओपन कर रखा है। सबसे पहले हम इसको बिना mouse के restore करेंगे, तो Alt plus F five. दोस्तों बहुत ध्यान से समझना। देखिए अभी हम Alt के साथ फंक्शन की F5 को प्रेस करते हैं तो देखिए ये फाइल restore हो चुकी है। बताने का मतलब ये है कि Alt plus F five को जब किसी फाइल पर प्रेस किया जाता है तो वो फाइल restore हो जाती है। अब यहाँ पर आपने Alt plus F five का यूज़ करके restore तो कर लिया। अब अगर इसको फुल स्क्रीन यानी कि maximize करना हो तो बिना mouse के कैसे करेंगे? तो देखिए अभी हम Alt plus F ten यानी कि Alt के साथ फंक्शन की F10 को प्रेस करते हैं, बस ये फुल स्क्रीन यानी कि maximize हो चुकी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों एक बात याद रखिए, Alt F5 से आप केवल फाइल को restore ही कर पाएंगे और Alt plus F10 का यूज़ करके आप किसी भी फाइल को maximize और restore दोनों कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ तक इतनी बात आप समझ चुके होंगे। इसके बाद अभी हम इस फाइल को Alt plus F4 को प्रेस करके क्लोज कर देते हैं। इसके बाद अब दूसरी Shortcut Key सीख लेते हैं। तो देखिए अभी हम ब्लैंक folder ओपन करके maximize किए हैं। इसके बाद विंडो प्लस डाउन एरो, दोस्तों ये Shortcut Key बहुत काम की है। जैसे देखिए अभी हम विंडो के साथ डाउन एरो को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए ये folder restore हो चुका है। इसके बाद अभी हम फिर से विंडो प्लस डाउन एरो को प्रेस करते हैं तो देखिए minimize हो चुका है। यानी कि एक बार प्रेस करेंगे तो restore होगा और दूसरी बार प्रेस करेंगे तो minimize होगा। ओके, अब इसको फिर से restore करने के लिए अभी हम विंडो प्लस अप एरो को प्रेस करते हैं तो देखिए restore हो चुका है। अभी हम फिर से विंडो प्लस अप एरो को प्रेस करते हैं तो देखिए maximize हो चुका है। तो दोस्तों विंडो के साथ अप और डाउन एरो का यूज़ करना आप जान गए होंगे। अब लेफ्ट और राइट एरो भी सीख लेते हैं। तो देखिए अभी हम विंडो के साथ लेफ्ट एरो को प्रेस करते हैं तो ये लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अभी हम विंडो प्लस राइट एरो को प्रेस करते हैं तो देखिए ये राइट साइड में शिफ्ट हो चुका है। इसके बाद अभी हम विंडो प्लस अप एरो को प्रेस करके इसको maximize कर देते हैं। दोस्तों आज मैं जितना बता रहा हूँ उसको आप ट्राई ज़रूर करना और अगर कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट करके बता देना। ओके, इसके बाद अगली जो शॉर्टकट की है वो भी restore और maximize की ही है। तो देखिए, जैसे अभी हम किसी भी फाइल या folder को ओपन किए हैं तो इसको restore यानी कि हाफ स्क्रीन पर करने के लिए Alt plus space plus R यानी कि Alt के साथ स्पेस बार और आर को एक साथ प्रेस करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी फाइल restore हो चुकी है। बताने का मतलब यह है कि Alt स्पेस आर को एक साथ में प्रेस करके भी आप किसी भी फाइल या folder को restore कर सकते हैं। ओके, इसके बाद अगर आपको इसी फाइल को फिर maximize यानी कि फुल स्क्रीन पर करना हो तो Alt plus space plus X यानी कि Alt के साथ स्पेस और X को प्रेस करना है। दोस्तों Alt स्पेस X को एक साथ में प्रेस करने पर हमारी फाइल या folder maximize हो जाता है, जैसा कि आपके सामने है। तो यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब एक बात सुनिए, यहाँ से इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और वीडियो को पूरी देखना है। देखिए, किसी भी फाइल, folder या window को क्लोज करने के लिए Alt plus space plus C यानी कि अभी हम Alt के साथ स्पेस और C को एक साथ में प्रेस करते हैं तो ये क्लोज हो चुका है। बताने का मतलब ये है कि Alt स्पेस C को एक साथ प्रेस करने पर आप किसी भी फाइल को बड़ी ही आसानी से क्लोज कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता देना। इस तरह के तमाम वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.